नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे नंबर के बारे में जो हर रेल यात्री के लिए बेहद महत्वपूर्ण होता है लेकिन जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं जी हाँ, हम बात कर रहा हूँ PNR नंबर की क्या आप जानते हैं कि आपका PNR नंबर कैसे बनता है और इसमें हर अंक क्या मतलब होता है अगर नहीं, तो चिंता मत कीजिए, आज हम आपको इस पहली को सुझाने में मदद करेंगे PNR नंबर क्या है? सबसे पहले तो आएए जानते हैं कि PNR नंबर होता क्या है PNR का फुल फॉर्म है Passenger Name Record यह एक 10 अंको का यूनिक नंबर होता है जो आपके ट्रेन टिकट पर लिखा होता है यह नंबर आपके रिजर्वेशन की पूरी जानकारी रखता है जैसे कि आपकी यात्रा की तारी, प्रेन नंबर, सीट नंबर, आदी PNR नंबर कैसे बनता है? अब सबाल उठता है कि यह 10 अंको का नंबर कैसे बनता है? आए इसे थोड़ा विस्तार से समझते हैं पहले 3 अंक, यह 3 अंक बताते हैं कि आप किस रेलवे जोन से टिकेट बुक कर रहे हैं जैसे कि 1 का मतलब है दक्षिन केंद रेलवे, 2 या 3 का मतलब है उत्तरी रेलवे और इसी तरह अगले 2 अंक, यह 2 अंक भी रेलवे जोन को ही दर्शाते हैं, लेकिन थोड़े अलग तरीके से अंतिम 5 अंक, यह 5 अंक पूरी तरह से रेंडम होते हैं और इनका कोई खास मतलब नहीं होता यह सिर्फ इसलिए होते हैं कि आपका PNR नंबर बाकी यात्रियों के PNR नंबर से अलग हो PNR नंबर का महत्व इसलिए है क्योंकि इसके जरिये आप अपनी टिकट की स्थिती जान सकते हैं आप रेलवे की वेबसाइट या किसी भी टिकट बुकिंग एप पर अपना PNR नंबर डाल कर चेक कर सकते हैं कि आपकी टिकट कन्फरम हुई है या नहीं यात्रा के बाद PNR नंबर का क्या होता है यात्रा के बाद कुछ समय के लिए आपका PNR नंबर वेद रहता है लेकिन फिर इसे रेलवे के सिस्टम से हटा दिया जाता है तो दोस्तों अब आप जान गए होंगे की PNR नंबर क्या होता है और कैसे बनता है उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उप्योगी होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद